नमस्ते दोस्तों, आप सबका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। यह जो पौधा आप देख रहे हैं, यह मिंट, जिसे हिंदी में पुदीना का पौधा कहते हैं, यह अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो इसके पत्तों का आयुर्वेदिक मेडिसिन्स के तौर पे हम अपने घर पे इस्तेमाल भी करते हैं और गन्ने का जूस, इसमें भी इसके पत्तों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि स्वाद बहुत ही अच्छा आए। और यहाँ देखिए, इसके पत्ते देख लीजिए आप। तो इसकी आपको कटिंग्स लाना है और इसके, इसका पौधा ज़्यादा ऊंचा नहीं होता, एकदम छोटे-छोटे पौधे रहते हैं। और आप देख ही पा रहे हैं कि कितना छोटा है यह पौधा, इसकी हाइट ज़्यादा नहीं रहती। और इसकी कटिंग्स लाना है आपको और इसकी कटिंग्स आप इजीली मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हैं। साथ में अगर आप चाहें तो दूसरा मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं, किस तरह से आप इसे पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। और पानी में एक ही देखिए हमने टुकड़ा किया, इसी तरीके से आपको आप जो लेंथ है यहाँ कटिंग्स, तो यहाँ आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। जैसे कि हम आपको यहाँ प्रैक्टिकल दिखाने के लिए हम बहुत ही छोटे-छोटे यहाँ कटिंग्स करे हैं। और ऐसे ही आप एक अगर कटिंग ला रहे हैं बड़ी वाली, तो उसमें आप दो तीन पौधे आराम से तैयार कर सकते हैं। और हमने यह कटिंग 10 दिन पहले करके देखा था और जिसका रिजल्ट इसी वीडियो की कड़ी में हम शो करने वाले हैं, तो आप यहाँ पूरा वीडियो देखें। इसके साथ में हमने बहुत सारे वीडियोस आम के पेड़ के ऊपर में कलम किस तरह करना चाहिए, गुड़हल जिसे हिबिस्कस कहते हैं उसकी पौधे के ऊपर में बेर का पौधा हो या जाम का पौधा हो जिसे गावा कहते हैं, बेर, बेर के अलावा सीताफल का पौधा भी है जिसके ऊपर में कलम किस तरह करना चाहिए, उसके भी वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो यहाँ देखिए आपको किस तरह से यहाँ पत्ते कट करना है। अगर आप पत्ते पानी में डुबो, डुबो के रखेंगे तो वहाँ पानी ख़राब होगा, इसलिए आपने पत्ते पूरे छटिंग कर देना चाहिए और पानी सिर्फ थोड़ा सा ही आपको ग्लास में भरना है ताकि सिर्फ थोड़ा हिस्सा ही यहाँ पानी में डुबो के रहेगा। देख सकते हैं आप। और ऊपर में हमने यहाँ पत्ता रखे और जो पानी हमने ग्लास में भर के रखा था वहाँ थोड़ा सा कम ही है। तो इस तरीके से आपको यहाँ कटिंग्स पानी में डुबो के रखना है। आप डायरेक्टली मिट्टी में भी लगाएंगे तो भी रिजल्ट आपको पॉजिटिव ही मिलेगा, पर यहाँ हम पानी में ग्रो करके दिखाने वाले हैं आपको। तो यहाँ देखिए पाँच दिन बाद का यहाँ रिजल्ट। तो देखिए हमने कितना पानी रखा है इस ग्लास में।
और हमने जितने भी हमारी कटिंग्स थे उनको हमने रस्सी की सहायता से बाँध दिया है, ताकि जो भी कटिंग्स अलग-अलग दिशाओं में न गिरे वहाँ ग्लास में। तो एक साथ रहने के लिए हमने देखिए एक रस्सी की सहायता से हमें इसे बाँध दिया है हल्के से। और देख सकते हैं आप वाइट कलर की रूट्स डेवलप हो चुकी है यहाँ कटिंग्स में। आप देख पा रहे होंगे नीचे के साइड में भी आपको छोटे-छोटे बारीक रूट्स डेवलप हो चुके हैं। यहाँ पाँच दिन बाद का रिजल्ट है और इसी वीडियो के कड़ी में हम दस दिन के बाद का भी रिजल्ट आपको शो करने वाले हैं। और इन कटिंग्स को जब भी आप पानी में रखते हैं तो आपने हर दो दिन के बाद में पानी चेंज करते रहना है आपको। यहाँ थोड़ा सा प्रिकॉशन है, क्योंकि अगर पानी आप चेंज नहीं करेंगे तो आपकी कटिंग्स ख़राब हो सकती है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि हमने ग्लास का पानी फेंक दिया और फिर से फ्रेश वाटर हमने यहाँ डाल दिया है ग्लास में, और देखिए फिर से हमने कटिंग को पानी में डुबो के रखा है। और इस ग्लास को आपको छाँव में रखना है जब तक इसमें रूट्स डेवलप नहीं हो जाती। तो इस तरीके से आपको ख्याल रखना है। यहाँ देखिए दस दिन के बाद का रिजल्ट, जिसमें कि पत्तियाँ देखिए डार्क ग्रीनिश दिखी रही है। इसका मतलब यहाँ पत्तियाँ बहुत ही सही तरीके से इन्हें पानी सप्लाई हो रहा है। और रूट भी देख सकते हैं आप, जो जड़ें हैं वहाँ भी बहुत ही बहुत ही बड़ी हो चुकी है आकार में। तो यहाँ देखिए कितने बड़े-बड़े रूट्स डेवलप हो चुके हैं। इन कटिंग्स को आपको ज़्यादा दिन तक पानी में डुबो के नहीं रखना है। अगर आप ज़्यादा दिन तक रखेंगे तो यहाँ पौधा खराब हो सकता है और इसकी रूट्स ख़राब भी हो जाएगी, क्योंकि पानी में ज़्यादा पोषक तत्व नहीं मौजूद रहते, इसलिए पौधे का विकास अच्छी तरीके से नहीं हो सकता। इसलिए आपने मिट्टी में लगाएंगे तो मिट्टी में आप देखेंगे दो तीन महीने के बाद में जो पौधा है वह बड़ा होना लगेगा और साथ में नए छोटी-छोटी डगाले इसमें बनने चालू होंगी, छोटी-छोटी। तो यहाँ देखिए रस्सी हम खोल रहे हैं बंडल की।
यहाँ देखिए इसमें ज़्यादा रूट डेवलप नहीं हुई है, पर देखिए छोटी-छोटी दो रूट्स डेवलप होने वाली है, समय लगेगा। ज़रूरी नहीं रहता कि आपने जितनी कटिंग्स आपने डुबो के रखी है सब में रूट्स डेवलप हो पाए। अभी हम सभी रूट्स डेवलप हुई है नहीं, यहाँ चेक करने के लिए हम सभी कटिंग्स को देखेंगे। ये देखिए आप, हर कटिंग में अलग-अलग रूट्स डेवलप हो चुकी है। अब इन कटिंग्स को आपको मिट्टी में लगाना है, तो मिट्टी यहाँ आपको कम पानी होल्ड करने वाली चाहिए, जैसे कि रेती, गोबर खाद, इनका मिक्सचर आप मिक्स करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। गमले में पहले से मिट्टी मौजूद थी, इसलिए हम यहाँ पर ही इसी गमले में हम मिंट, जिसे पुदीना का पौधा कहते हैं, इसे हम मिट्टी में लगा रहे हैं। पौधा लगाते टाइम आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि रूट्स टूटे ना, नहीं तो पौधा सूख भी सकता है। यह छोटा सा प्रिकॉशन आपको ध्यान रखना है।